Welcome back to zero to infinity. तो जैसे कि हमने अपने लास्ट दो लेक्चर्स में जनरल बेसिक इंट्रोडक्शन पढ़ा था अबाउट लाइफ प्रोसेसेस के बारे में एंड मेटाबॉलिज्म के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम जो एक जर्नल टर्म्स आती हैं हमारे पास इन लाइफ प्रोसेस, उसके बारे में आज डिस्कस करेंगे कि ऐसी कौन सी चीज़ें जो हैं जो जुड़ी रहती हैं आपके लाइफ प्रोसेस के साथ। जैसे कि हमने पहले ही कहा था कि लाइफ प्रोसेस में अगर आप देखोगे तो जितने भी हमारी बॉडी के बेसिक फंक्शंस अगर आ रहे हैं, जिसमें आपका डाइजेस्टिव सिस्टम इंक्लूड हो रहा है, रेस्पिरेटरी, सर्कुलेटरी, एक्सक्रीटरी, जो जितने भी आपके फिनोमिनल जितने भी प्रोसेसेस हो रहे हैं जो आपके जीने के लिए ज़रूरी हैं, हर टाइप, चाहे वो यूनिसेलुलर हो चाहे वो मल्टी सेलुलर हो, सिंगल सेल अमीबा में हो, पैरामीशियम में हो, प्रोटिस्टा में हो, या फिर ह्यूमंस की बात करो या प्लांट सेल की बात करो, तो सिंपल या कॉम्प्लेक्स सिस्टम हो सकता है, लेकिन सर्वाइवल के लिए उनके अंदर ये बेसिक फंक्शंस होते ही होते हैं ताकि अपनी वो लाइफ को मेंटेन कर सकें। और इसी तरीके से हमने इस टर्म के लिए टर्म यूज़ की थी कि हम इन सबको क्या कहते हैं, लाइफ प्रोसेसेस बोलते हैं, राइट। अब क्या क्या पॉइंट्स हैं जिनके बेसिस पे हम बात कर रहे हैं। सबसे पहले कि मेंटेनेंस करना, कि जितने भी हमारे लिविंग बीइंग्स हैं, राइट, हमें मालूम है उन सब के अंदर प्रोटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं। That means हम बात कर रहे हैं बेसिक सेल मेम्ब्रेन के बारे में, न्यूक्लियस के बारे में और साइटोप्लाज्म के बारे में। तो ये तीन चीज़ें, साइटोप्लाज्म, न्यूक्लियस और प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये तीन बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो प्रोटोप्लाज्म बनाते हैं। और इनको एक्टिव या इनएक्टिव स्टेट में डालना, मतलब अगर फंक्शनली अगर हम बात करें तो हमारे पास अगर हम बात करें तो हमारा सिस्टम जो है वो इक्विलिब्रियम में नहीं आ सकता कभी भी, क्योंकि ये एक हमारा डायनामिक स्ट्रक्चर है, हमेशा गोइंग ऑन रहना चाहिए, तभी जाके प्रोसेसेस जो है वो कंटिन्यू रहेंगे। तो that means ये यहाँ से टेंथ लेवल में भी एक बात कहूँगी और साथ साथ एक नीट लेवल पे भी बात कहूँगी कि आपके पास इक्वेशन है वहाँ पर भी कि हमारा जितने भी हमारा जो डाइजेशन है, जो हमारे ये लाइफ प्रोसेसेस के स्टेप्स हैं, ये स्लो एंड स्टडी प्रोसेसेस हैं, but they are not in equilibrium, they are continuously in your dynamic state, क्योंकि उसको हमेशा चलते रहने के लिए जो है वो डायनामिक रहना पड़ेगा, चेंजेबल रहना पड़ेगा, नहीं तो वहीं पे प्रोसेसेस स्टॉप हो जाएंगे, तो ये मेंटेन नहीं कर पाएंगे और अल्टीमेटली अगर एक मिल जाएगा तो प्रोसेसेस कंटिन्यू नहीं होंगे, राइट। मेटाबॉलिज्म की हमने लास्टली डिस्कस किया था कि जितने भी हमारी बॉडी में सम टोटल जितनी भी रिएक्शंस हो रही हैं, एनाबॉलिक हो रही हैं, कंस्ट्रक्टिव या डिस्ट्रक्टिव हो रही हैं। तो सारी की सारी कॉम्प्लेक्स से सिंपल, सिंपल से कॉम्प्लेक्स बनाना, जहाँ पे हमने फोटोसिंथेसिस की बात की थी, हमने रेस्पिरेशन की बात की थी कि किस तरीके से जो है ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है और किस तरीके से जो है प्लांट्स जो है सनलाइट और क्लोरोफिल को यूज़ करके जो है वो फूड प्रिपेयर करते हैं। तो this is all about your metabolism. जिसने वो वीडियो नहीं देखी है लिंक में हम शेयर कर देती हूँ, तो वहाँ जाकर आप जो है वो बेसिक वीडियोस देख सकते हो, राइट। Then your nutrition. तो लिविंग बींग्स को एनर्जी चाहिए, ऑब्वियस सी बात है, अपनी बॉडी बिल्डअप करनी है तो प्रोटीन्स चाहिए। तो ये बेसिकली अगर हम बात करें हमारे बॉडी के जो इंटरनल सेल के कंपोनेंट्स हैं, एलिमेंट्स हैं, that is your carbon, hydrogen, oxygen and nitrogen with some traces of other element like calcium, potassium. तो जो ये हमारे पास बेसिक स्ट्रक्चर फ्रेम कर रहे हैं, तो चाहे वो प्लांट्स हो, चाहे उन्होंने फोटोसिंथेसिस करनी हो, उनके लिए भी ये न्यूट्रिएंट्स ज़रूरी हैं। अब maybe it may be in the micro और मैक्रो फॉर्म हो सकते हैं, कम या ज़्यादा क्वांटिटी में हो सकते हैं। सिमिलरली एनिमल्स में भी फूड को डिफरेंट एंजाइम्स के थ्रू हम जब तोड़ते हैं, फिर जाकर स्मॉल इंटेस्टाइन में जाकर जो है ये फूड दोबारा जो है, मतलब जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं like amino acids, like fatty acids, glycerol, like your glucose, fructose components of your carbohydrates, तो वो सब जाकर फिर से क्या होते हैं, अब्जॉर्ब, फिर से वो इकट्ठे होते हैं और फिर कम्प्लेक्स सबस्टांस बनाकर एक सेल जो है उसको फिर क्या करता है, यूटिलाइज करता है, राइट। तो the mode in which we take the food और वो हमारी बॉडी यूटिलाइज कर रही है, that is our nutrition. Then respiration, body की मशीनरी कि किस तरीके से सब रिएक्शन को मेंटेन करना है, किस तरीके से जो है फूड को यूटिलाइज करना है, उसकी ऑक्सीडेशन करनी है, सेल के अंदर में साइटोप्लाज्म में कितना पार्ट कंप्लीट करना है, that is your glycolysis. And बाकी का जितना भी सिस्टम है हमें मालूम है, आपके पास माइटोकॉन्ड्रिया जो है that is called as the power house, और बाकी का सारा फंक्शन आपका वहाँ पर होगा। तो एनर्जी लिबरेट करने के लिए इनका टूटना, मॉलिक्यूल्स का टूटना बहुत ज़रूरी है। तो that means यहाँ पर चीज़ें टूट भी रही हैं और बन भी रही हैं। तो it is a type of redox reaction और you call it as oxidation reduction reaction. Simply अभी इस लेवल पे बात करें तो हम सिंपल बोलते हैं एडिशन ऑफ ऑक्सीजन या रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन या एडिशन ऑफ हाइड्रोजन और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, राइट। तो इस बेसिस पे बात करो या इलेक्ट्रॉन पोटेंशियल के बेसिस पे बात करो, इलेक्ट्रॉन्स का गेन होना या इलेक्ट्रॉन्स का लूज होना, उस बेसिस पे हम बात करते हैं कि रिएक्शन जो है वो आपके पास रिडक्शन है या ऑक्सीडेशन है, राइट।
सो मोस्टली हमें मालूम है सब ऑर्गेनिजम्स को जो है कार्बन डाइऑक्साइड भी चाहिए और ऑक्सीजन भी चाहिए, तो इस तरीके से जो है ये बैलेंस बना रहता है throughout our environment, right. Then growth, basically we talk of growth जो है एक इरिवर्सिबल प्रोसेस है। ग्रोथ सिंपली मीन्स कि नंबर में सेल का इंक्रीज होना, सेल का नंबर इंक्रीज होना, सेल का साइज इंक्रीज होना, that is your growth. और ये एक इरिवर्सिबल प्रोसेस है क्योंकि दोबारा एक बार आप जब बड़े होते हो, किसी को देखा वो दोबारा छोटा बच्चा बन जाएगा? नहीं। बिहेवियर की बात नहीं कर रही हूँ, फिजिकली अपीयरेंसेस की बात कर रही हूँ, ठीक है। तो एक बार मैच्योर जो चीज़ हो जाएगी, एक बार कॉन्टिन्यूटली में जो ग्रो हो जाएगी वो वापस नहीं हो सकती है, राइट। उसमें आपका मेटाबॉलिज्म इंक्लूड होगा, आपका एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक रिएक्शंस इंक्लूड होगी, और ताकि न्यूट्रिएंट्स चाहिए उसके लिए, ताकि मेंटेनेंस होकर जो है वो अपना सर्वाइवल कंप्लीट कर सके। Then material का एक्सचेंज होना, लिविंग ऑर्गेनिज्म और एनवायरनमेंट के बीच में, जैसे प्लांट्स एब्जॉर्ब करेंगे सॉइल से न्यूट्रिएंट्स और फिर यूटिलाइज करेंगे अपना फूड बनाने के लिए, हम डिपेंडेंट हैं उनके ऊपर वो फूड इनटेक करने के लिए, तो that means it is a kind of your food chain, जिसमें आपका हमें मालूम है कि law of conservation of energy बोलता है कि energy is neither be created nor be destroyed, but it can be transfer from one form to another. तो सिमिलरली वही चीज़ है, एनर्जी फ्लो है, प्लांट ले रहे हैं सॉइल से, एनवायरनमेंट से ले रहे हैं, प्लांट वापस डिके होंगे, वापस एनवायरनमेंट में ही वही चीज़ जाएगी, then उसको जो खा रहा है वो उसमें जाएगा, उसको जो खाएगा वो उसमें जाएगा। तो अलग अलग लेवल पर, ट्रॉफिक लेवल्स पर, फूड चेन पे एनर्जी क्या होती है, फ्लो। सो जितने भी लिविंग बींग्स हैं उनको ये सब चीज़ें एनवायरनमेंट से मिल रही है, चाहे वो सिंगल सेल है या फिर मल्टी सेल है। अमीबा की बात करो तो वो एक्सोसाइटोसिस से, मतलब साइटोप्लाज्म से अपना कंटेंट बाहर रिलीज करते हैं या फूड को इनटेक करते हैं, स्पेशल कोई ऑर्गन नहीं है, लेकिन थ्रू जस्ट डिफ्यूजन। डिफ्यूजन अभी मैं शॉर्टली थोड़ा सा बताती हूँ। मॉलिक्यूल्स की मूवमेंट, हमें मालूम है सॉलिड, लिक्विड और गैस की अगर हम बात करें तो सॉलिड के पार्टिकल्स बहुत ज़्यादा कंपैक्टली अरेंज होते हैं, तो इनमें डिफ्यूजन नहीं होती, मतलब मॉलिक्यूल्स की मूवमेंट नेग्लिजिबल है। लिक्विड के केस में बात करोगे, लिक्विड में थोड़ी सी मूवमेंट एलो है। गैसेस की बात करोगे तो गैसेस में मॉलिक्यूल्स की मूवमेंट बहुत रैंडम है, वो तुम शैतान बच्चों की तरह हैं जो घूमते फिरते रहते हैं, टीचर क्लास से बाहर गया और रैंडमली घूमना शुरू हो जाएंगे, राइट। दूसरा लिक्विड हो गए जो थोड़ा सा टीचर इधर उधर है तो थोड़ा सा मूवमेंट कर रहे हैं, और एग्जैक्टली अगर प्रिंसिपल क्लास में आ जाता है तो सांसें बंद, that is your solid. तो मॉलिक्यूल्स की मूवमेंट होना from one level to another level, मतलब एक हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ मूवमेंट्स का मॉलिक्यूल होना, that is your diffusion.
अब नॉर्मली कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के थ्रू हो सकता है या फिर कोई उसको साथ लेके जा सकता है, मतलब या तो किसी की जान पहचान हो तो तुम्हें वो अंदर एंट्री दिलवा दे। वैसे ही मॉलिक्यूल्स की भी मूवमेंट होती है हमारे पास, जिसमें हम डाइजेशन में पढ़ेंगे, अलग अलग स्टेप्स होते हैं हमारे पास, खाना लेना, माउथ में डालना, उसको ब्रेक डाउन करना, उसको एब्जॉर्ब करना, दोबारा से असेंबल करना, और जो चीज़ें नहीं चाहिए उस उसको बॉडी से एक्सपेल आउट करना। तो इस तरीके से मटेरियल का एक्सचेंज होता है। ट्रांसपोर्टेशन में वही मिनरल्स की अगर हम बात करें, वही न्यूट्रिएंट्स की अगर बात करें, सॉल्युबल फॉर्म में जो है वो ब्लड में आ जाती है, और ब्लड ही हमारे पास अल्टीमेट जो है सर्कुलेशन का मीडियम है, जिससे थ्रू आउट द बॉडी जो है हमारे पास हर एक चीज़ पहुंचती है। जैसे कि गली में आपके फड़ी वाला आता है तो वो आवाज़ लगाता है किसको चीज़ चाहिए तो वही घर से बाहर आके निकलेगा। तो आपके जो भी चीज़ें हैं, न्यूट्रिएंट्स हैं, वो उस गली में मतलब ब्लड वेसल्स में घूम रहे हैं, राइट, और वहाँ से जिसको लेना है वो ले लेगा। सिमिलरली प्लांट्स में भी जो है हमारे पास स्पेशल टिश्यूज़ होते हैं जिनके बारे में हम फर्दर पढ़ेंगे। नाइन्थ क्लास में भी आपने इस बारे में पढ़ा है। आपके जाइलम और फ्लोएम की बात कर रही हूँ। जाइलम आपके जो है वो वाटर इनटेक करेंगे और फ्लोएम जो है वो हेल्प करेंगे फूड का ट्रांसपोर्ट करने के लिए। तो हर एक सेल टू सेल जो है इसी तरीके से जो है वो चीज़ें ट्रांसफ़र होती हैं। अब वो चाहे हमारे वेस्कुलर टिश्यूज़ हो या हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम में हमारा ब्लड हो, तो ऑक्सीजन थ्रू आउट जो है हमारी बॉडी में एक सेल से दूसरे सेल पे पहुंच पाती है इसी तरीके से, because we have R B Cs in our blood. Excretion की बात करें तो दैट सिंपली मीन्स जो भी आपका वेस्ट प्रोडक्ट है, जो भी आपके मेटाबॉलिज्म में रिएक्शन के बाय प्रोडक्ट्स निकल रहे हैं जो आपकी बॉडी को नहीं चाहिए, वो टॉक्सिन है आपकी बॉडी के लिए या प्लांट्स में भी, तो वो रिमूव होना, प्लांट्स में तो ट्रांसपायरेशन होगी लेकिन एनिमल्स में जो है उनका रिमूवल होना टॉक्सिक सब्सटेंसेस का बॉडी से, इसको आप बोलोगे excretion. That includes your kidney, excretory system, your nephrons, that is the basic structure and functional unit of your kidney, right. Then last is your irritability. हर एक ऑर्गेनिज्म अवेयर है अपनी सराउंडिंग से, उससे वो रिएक्ट कैसे कर रहा है। तो that means कोई भी चीज़ जो आपको ट्रिगर कर रही है दैट इज़ योर स्टिमुलस, और आप उसके तरफ किस तरीके से जो है रिस्पॉन्स दे रहे हो, आप क्या आगे से एक्शन का रिएक्शन दे रहे हो, दैट इज़ योर रिस्पॉन्स। तो हर एक ऑर्गेनिज्म रिएक्ट रहता है अपने एनवायरनमेंट कंडीशन की तरह, जैसे जैसे वो चेंज होगी हमारे अंदर में भी चेंजेस आने स्टार्ट हो जाएंगे। अगर अडेप्ट कर रहे हो तो चलते जाओगे, नहीं कर पा रहे हो तो आपको वो ट्रिगर आउट कर दी जाएगी, राइट। तो दैट इज़ इरिटेबिलिटी। हर एक ऑर्गेनिज्म जो है वो सेल्फ अवेयर्ड है, ह्यूमन ज़्यादा है, कॉन्शियस हम लोग ज़्यादा हैं कि किस तरीके से सब चीज़ें कैरी आउट होती हैं, कैसे रहना है कैसे नहीं रहना है। तो ये चीज़ें आपके पास हैं और एनवायरनमेंट के थ्रू जो है आप उसमें क्या करते हो, रिएक्शन शो करते हो, because Newton itself says Newton himself says that क्या? To every action there is equal and opposite reaction. अरे भाई कुछ हरकत करोगे तो ही बरकत मिलेगी, कहते हैं ना, तो कुछ एक्ट करोगे, पढ़ोगे तभी तो वो चीज़ आएगी। तो सिमिलरली अगर सराउंडिंग में हम छेड़छाड़ कर रहे हैं, सराउंडिंग हमारे साथ छेड़छाड़ करेगी, तो उसके इन्फ्लुएंस में अगर हम अडेप्ट कर पाएंगे, क्योंकि बेसिकली सब चीज़ों का चेंज जो है, चेंज जो है एक डायनामिक प्रोसेस है। चेंज इज़ नेसेसरी, चेंज बहुत ज़रूरी है। टाइमली आप चेंज लाते जाओगे, आप सीखते जाओगे। आप सोचोगे कि आप कांस्टेंट एक ही तरीके से पढ़ोगे, एक ही तरीके अगर वो नहीं आपसे मतलब नहीं आपके उसमें चल रही है कॉन्टीन्यूटी में, वैसा नहीं आपका प्रोग्रेस हो रहा है, नहीं सक्सेस मिल रही, तो मंजिल नहीं बदलनी है, अपना काम करने का तरीका बदल देना है ताकि हम उसको अचीव कर सकें, right. So this is the basic things, uh, that we learn about the life process. I hope आप लोगों को ये चीज़ें, बेसिक चीज़ें समझ आ गई हैं। स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप आराम से इस चीज़ का, समझ जो आराम से एक बार रीड आउट करो इस चीज़ को, जो चीज़ समझ नहीं आती है तो आप कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो। See you in the next video, till then bye bye.